CLAT 2024 examination को बचे हैं बहुत ही कम दिन, बट जो सवाल यहाँ पर आप सभी से मेरा आज है वो ये है कि क्या सचमुच आप clat 2024 के लिए प्रिपेयर्ड हैं? जी हाँ, आज इस पर्टिकुलर सेशन में हम यही चीज जानने की कोशिश करेंगे कि किस प्रकार से आपकी प्रिपरेशन अभी तक हो जानी चाहिए एंड क्या वो सारी चीजें जो बहुत एसेंशियल हैं और जो शायद टॉपर्स इस वक्त कर रहे होंगे या कर चुके होंगे, क्या आपने वो चीज ऑलरेडी कवर कर रखी है? क्या आपने मॉक टेस्ट को सही तरीके से एनालाइज किया है? क्या आपने वो सारे एस्पेक्ट्स जो कि आपके सिलेबस में दिए हुए हैं वो कवर किए हैं? इन सभी सवालों से आज आपको जो है यहाँ पर वाकिफ कराया जाएगा। बट आगे बढ़ने से पहले आपसे एक गुजारिश रहेगी कि अगर अभी तक आपने इस वीडियो को लाइक नहीं किया तो please do hit that like button, and अगर अभी तक आपने इस चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है then please do hit that subscribe button ताकि हम और भी ज्यादा बच्चों तक पहुंच सकें। चलिए तो सबसे पहले देखते हैं कि सवाल क्या है। सर, सवाल आपके और हमारे सामने जो है वो ये है that are you really prepared for CLAT 2024? और इस चीज को एनालाइज करने के लिए आपको कुछ सवालों के जवाब खुद को देने होंगे। जी हाँ, आप मुझसे झूठ बोल सकते हैं, आप अपने आसपास रहने वाले लोगों से, अपने माता जी से, अपने पिताजी से, अपने भाई से, अपनी बहन से, आप सभी से झूठ बोल सकते हो, बट डीप डाउन आपको सच्चाई पता है, आप अपने आप से झूठ नहीं बोल सकते। तो आज ये जो सारे सवाल हैं ये मेरे आप से होंगे, ना कि आप किसी और को जवाब दोगे, बल्कि आप खुद को जवाब दोगे कि क्या आप सचमुच clat 2024 के लिए प्रिपेयर्ड हैं। और इसमें सबसे पहला सवाल जो आपसे वो है वो ये है कि are you done with every aspect of the syllabus? जो clat का सिलेबस है कंसोर्शियम ऑफ एनएलयूज ने आप सभी को दे रखा है, क्या आपने उस सिलेबस के हर एक एस्पेक्ट को डिटेल में कवर किया है? फॉर एग्जाम्पल, चूंकि मैं हमेशा लीगल की बात सबसे पहले करता हूं because I have an expertise in legal and current affairs, तो मैं आपसे लीगल के बारे में जिक्र कर लेता हूं। तो क्या आपने लीगल के सिलेबस को पढ़ा है? क्या आपने उसको पढ़ने के बाद PYQs को सॉल्व करने की कोशिश करी है? क्या आपने 2020 के बाद जितने भी clat अभी तक हो चुके हैं, clat एग्जामिनेशन यूजी का, क्या आपने वो सारे PYQs का लीगल सेक्शन जो है वो बहुत अच्छे से दिया है? अगर हाँ, तो डेफिनेटली मैं ये कंसिडर कर सकता हूं कि आप एक सही एस्पिरेंट हैं जिस व्यक्ति को ये पता है कि आखिर सिलेबस में क्या है और PYQs यानी कि पहले कैसे सवाल पूछे जा चुके हैं। अगर आपने इतना कर लिया है एंड उसके हिसाब से आपने अपने सिलेबस को मद्देनजर रखते हुए सारे एस्पेक्ट्स को कवर किया है, then I can assure you कि यस, आपकी तैयारी जो है वो एक सही ट्रैक पे है और आप शायद 2024 के लिए बहुत अच्छी पोजीशन में हैं। बट अभी भी कुछ सवाल हैं जो आपको आंसर देना जरूरी है। अगला सवाल है, Have you given mocks? जी हाँ, मॉक टेस्ट देना हमारे एग्जामिनेशन के लिए बहुत ज्यादा इंपॉर्टेंट हो जाता है। मॉक्स जो होते हैं इनके टू फोल्ड एस्पेक्ट्स होते हैं। एक तो ये आपको टेस्ट करने में मदद करते हैं कि आपने कितनी तैयारी कर रखी है, साथ ही साथ ये आपका लर्निंग एस्पेक्ट भी केटर करते हैं। When we say learning aspect, मैं हमेशा कहता हूं मॉक को सिर्फ वो 2 घंटों में मॉक्स देने के बाद भूलिए नहीं, बट उसके बाद आपको अलग से कम से कम 2 घंटे देने चाहिए जिसके अंतर्गत आप उन मॉक्स का एनालिसिस कर रहे हो। आप ये रियलाइज करने की कोशिश कर रहे होंगे कि आपने ऐसी क्या चीजें हैं जो सही करी और ऐसी क्या चीजें हैं जो यहां पर आपने गलत करी हैं। इनको एनालाइज करने के बाद जो भी topic, let suppose current affairs का है या लीगल एस्पेक्ट का है, जो भी टॉपिक आपको मॉक में देखने को मिला है उस पर्टिकुलर टॉपिक से कुछ भी चीज आपकी फिर गलत नहीं होनी चाहिए। कहने का तात्पर्य, आपको वहां से अपनी एक लर्निंग लेकर आगे बढ़ना है और लर्निंग जो है वो यह बतलाती है कि जो टॉपिक्स हमारे ऑलरेडी मॉक्स में आ चुके हैं वो टॉपिक्स आपके गलत नहीं होने चाहिए। इन टोटलिटी मैं हमेशा सजेस्ट करता हूं कि आप 30 टू 35 मॉक्स मिनिमम देके चलिए, मिनिमम देके चलिए। एंड फिर हर मॉक में let suppose 35 मॉक्स आप दे रहे हैं, हर मॉक में मैं अज्यूम करता हूं कि 5 आपके जो हैं वो करंट अफेयर्स के टॉपिक होंगे। तो अगर हम 30 ऑन एन एवरेज लेकर चलें और 5 एवरेज जो है वो आपके करंट अफेयर्स के टॉपिक रखें तो 150 प्लस आपके पास करंट अफेयर्स के टॉपिक्स होंगे। सोच कर देखिए कि 150 प्लस टॉपिक्स आपके हाथों में ऑलरेडी हैं। अब करना क्या है सर, इन टॉपिक्स को आपको इन डेप्थ स्टडी करना है, इन टॉपिक्स को आपको बैकवर्ड लिंकेज के साथ जो है तैयारी करनी है। ठीक है, तो कहने का तात्पर्य यहाँ पे क्या है सर, मॉक्स की महत्वता को समझिए। अगर अभी तक आपने मॉक्स नहीं दिए हैं तो यहां से भी I would suggest give as many mocks as it is possible for you, because mocks आपको बहुत सारी चीजों के बारे में बताते हैं, कैसे आपको टाइम मैनेजमेंट करना है, कैसे आपको जो है किन टॉपिक्स को अगर आपने छोड़ दिया है तो उनको फिर से कवर करना है। इन सभी चीजों में आपका एग्जामिनेशन टेम्परामेंट जो बनाना होता है उस चीज में मॉक्स आपकी डेफिनेटली मदद करेंगे। इसके अलावा जो थर्ड क्वेश्चन मेरा आपसे वो है, वो ये है कि क्या आपने सारे के सारे करंट रिलेटेड एस्पेक्ट्स को बैकवर्ड लिंकेज के साथ कवर किया है? कहने का तात्पर्य, अगर हम बात करें लेट सपोज जो कि हमें सैंपल पेपर्स में देखने को मिला है, जैसे कि HDR human development report की बात करें, अगर ह्यूमन डेवलपमेंट रिपोर्ट के बारे में आपसे सवाल पूछा गया है तो करंट एस्पेक्ट तो पूछा ही गया है, बट उसके साथ साथ बैकवर्ड लिंकेज करते हुए भी पीछे की तरफ जाकर उससे जुड़ा हुआ जनरल नॉलेज भी आपसे पूछा गया है।
इसीलिए मैं कहता हूं कि सैंपल पेपर्स जो है वो एक तरह से आपको दिशा दिखा रहे हैं कि आपको अपनी तैयारी को किस प्रकार से जो है डायरेक्शन देना है। इसीलिए what needs to be done is कि आप जो भी करंट टॉपिक पढ़ रहे हो कोशिश करें कि उसकी विड्थ को जानने की कोशिश करें, and that you can do by doing a backward linkage. चलिए, इसके अलावा अगला सवाल, क्या आपने सारे लीगल करंट एस्पेक्ट्स को कवर किया है? अगर आप पिछले साल का ही पेपर देखें तो उसमें आपको कॉन्स्टिट्यूशन के क्वेश्चंस हैं, बट उससे भी आगे बढ़ के उसमें आपको वो क्वेश्चंस हैं जो कि एक्ट्स, बिल्स, पब्लिक पॉलिसीज, वो सारी चीजें जो कि इन क्वेश्चन रही हैं, उन सभी चीजों से रिलेटेड आपको सवाल देखने को मिले हैं। तो कहने का तात्पर्य, it is quite possible कि आगे भी आपको सवाल जो है वो लीगल करंट अफेयर्स में से देखने को मिल सकते हैं। वहां पर अगर आप कंटेम्प्रेरी तैयारी करोगे, यानी जो ट्रेडिशनल मैनर में आप चीजों को कर रहे थे, जैसे कि जहां आप केवल और केवल constitution, contract, IPC, family law ये सब पढ़ के चले जाते हैं, तो फिर शायद आपको थोड़ी सी मुश्किल हो सकती है। इसीलिए मैं हमेशा कहता हूं एक बैलेंस जो है वो बनाकर चलिए, जहां पर आप स्टैटिक टॉपिक्स को भी पढ़ रहे हो और साथ ही साथ आप लीगल करंट अफेयर्स जो है इनको भी उतनी ही महत्वता दे रहे हैं, because it is not so that only and only आपको स्टैटिक टॉपिक्स एग्जाम निकलवाएंगे या ओनली एंड ओनली आपको लीगल करंट अफेयर्स एग्जाम निकलवाएंगे, बट रादर आपको इनके बीच एक बैलेंस जरूर डेवलप करते हुए यहां पर चलना है। ठीक है, I hope ये चीज आप सभी को क्लियरली समझ में आएगी। So this would be my suggestion. जितने भी एक्ट्स हैं, जितने भी बिल्स हैं जो कि न्यूज में रहे हैं, जितने भी पॉलिसी मैटर्स इन न्यूज रहे हैं, इन सभी को आप डिटेल में कवर करने की कोशिश करें। अगला जो मेरा सवाल आपसे है वो ये है that have you completed the quantitative techniques. जी हाँ, बहुत सारे बच्चे जो हैं वो हमेशा क्यूटी यानी कि क्वांटिटेटिव टेक्निक्स जो है उसको छोड़कर जाते हैं, but this time as you know questions 120, time 120 minutes, यानी अब हर किसी के लिए ज्यादा समय होगा, हर किसी व्यक्ति, हर एक एस्पिरेंट के पास पढ़ने के लिए क्वेश्चंस को, रीड करने के लिए आर्टिकल्स को। तो इस वजह से आपके पास समझने के लिए ज्यादा समय होने की वजह से अंडरस्टैंडिंग ज्यादा होगी, जो आपके पैराग्राफ्स हैं उन पैराग्राफ्स को आप ज्यादा बेहतर तरीके से कॉम्प्रिहेंड कर पाएंगे, एंड चूंकि आप ज्यादा बेहतर तरीके से कॉम्प्रिहेंड कर पाएंगे तो आप आंसर्स भी ज्यादा सही दे पाएंगे। ऐसी स्थिति में जो यहाँ पर आपके लिए टाई ब्रेकर हो सकता है वो होगा आपका क्वांटिटेटिव टेक्निक्स। क्वांटिटेटिव टेक्निक्स एक ऐसा सब्जेक्ट मैटर है जो मोस्ट ऑफ the aspirants छोड़कर चले जाते हैं, but I would suggest if in case you want to see your name in the final list, ऐसी गलती मत करिएगा। क्वांटिटेटिव टेक्निक्स जो है वो आपके लिए एक डिसाइडिंग फैक्टर हो सकते हैं कि क्या आपका नाम लिस्ट में होगा या फिर नहीं। एंड अगर आप खुद से ही इस चीज को पूरी तरह से छोड़ के जा रहे हो तो ट्रस्ट मी कि आप अपने हथियार पहले ही जो है वो डाल रहे हैं और सरेंडर जो है वो आप कर रहे हो, which I would never want you guys to do. इसलिए my suggestion would be please make sure कि आप किसी भी तरीके से क्वांटिटेटिव टेक्निक्स जो है उसको छोड़कर ना जाएं। अब last but not the least, my question to you guys is that have you developed a proper mindset for the examination? At times हमने ऐसा देखा है कि एक बच्चा जो कि मॉक्स में बहुत अच्छा स्कोर कर रहा है, एक बच्चा जिसके बहुत अच्छे एग्जामिनेशन की प्रिपरेशन हो रखी है, एक बच्चा जिसने सारे के सारे सिलेबस को कंप्लीटली जो है यहाँ पर कवर कर रखा है, डिस्पाइट ऑफ the fact ये सारी चीजें होने के बावजूद उस बच्चे के द्वारा on the day of examination ऐसा कुछ कर दिया जाता है जिसकी वजह से उसका पूरा एग्जाम स्पॉइल हो जाता है। And do you know what is that? That is not handling the exam anxiety, not handling the exam pressure properly. जी हाँ, मुझे ऐसा लगता है कि ये बहुत ही नेचुरल है, हर एक व्यक्ति को डर लगता है। वो कहते हैं ना कि जिसको डर नहीं लगता शायद वो हमसे झूठ बोलता है। डर सबको लगता है, लेकिन उस डर को कंट्रोल करना, उस डर को मैनेज करना और उसको अपनी ताकत में तब्दील करना is what is required to crack any examination. तो इसीलिए प्लीज इस चीज को बहुत ही अच्छे से आप जो है ध्यान में रखें कि एक एग्जामिनेशन जो है वो तब तक क्लियर नहीं किया जा सकता जब तक कि लास्ट मिनट खत्म नहीं हो जाता, तब तक आपके पास पूरा समय है। इसीलिए लास्ट मोमेंट तक अपनी तैयारी को जारी रखें, जितना ज्यादा हो सके इस समय स्प्रिंट मारने की कोशिश करें, ज्यादा से ज्यादा करंट अफेयर्स के टॉपिक्स को कवर करें, बट कीपिंग इन माइंड कि पहले क्या पूछा जा चुका है, कीपिंग इन माइंड कि सैंपल पेपर्स में क्या ऑप्शंस दिए गए हैं, कीपिंग इन माइंड कि प्रीवियस ईयर क्वेश्चन में कैसे सवाल पूछे गए हैं। इन सभी चीजों का अमलगमेशन करते हुए फिर आपको अपनी तैयारी जो है उसको स्ट्रीमलाइन करना है। अगर आप इन सभी सवालों के जवाब में यस दे सकते हैं तो that means कि आप तैयार हैं एग्जामिनेशन 2024 का जो 3 दिसंबर को होने वाला है। अगर नहीं तो अभी भी वक्त है, अपनी तैयारी में इन चीजों को सम्मिलित करें, जल्द से जल्द जो है वो बहुत डिटेल में आप पढ़ाई करें। प्लीज रील्स और शॉर्ट्स की तरह सिर्फ ओवरलुक करते हुए चीजों को ना पढ़ें। ऐसा मत सोचिएगा कि वीडियोस देख के पढ़ाई हो जाएगी, केवल आपको खुद से लिखना होगा, याद करना होगा, रिवाइज करना होगा। मेरी इस बात को बार-बार याद रखिएगा, वरना वो वहम छूटते हुए आपका ज्यादा समय नहीं लगेगा जब आप ये रियलाइज करोगे कि काश उस समय भैया की बात सुन ली होती और हमने डिटेल में पढ़ाई करी होती। यस, अगर आप स्ट्रीमलाइन तरीके से तैयारी कर रहे हो, डिटेल में पढ़ाई कर रहे हो, लिख लिख के चीजें याद कर रहे हो, बार बार रिवाइज कर रहे हो, Nobody can stop you from cracking this examination. With this, I am signing off. My name is Aditya Rai. I wish you all the very best for your examination. Keep studying, keep grilling. Jai Hind, Jai Bharat.